कि ये discount दिया किस पर जाता है। आप मुझे बताओ, मान लीजिए आप कोई वस्तु खरीदने गए और उस वस्तु की आपको एमआरपी दे दी सौ रुपया, एमआरपी दे दी। अब आपने कहा यार ये वस्तु का अंकित मूल्य है ये, भाई साहब सामान कितने का? बोले सर इतने का। नहीं ऐसे नहीं चलेगा। क्यों? Discount, कुछ discount, चलो ठीक है यार दस परसेंट का discount दे दिया, दस परसेंट का discount दे दिया। तो सर कितने रुपए दूं? सौ रुपए की चीज है, दस परसेंट का discount दे रहा हूं, नब्बे, नब्बे रुपए दे दो। यानी कि आ, एक दुकानदार है, उस दुकानदार ने discount दे दिया। जब इसने discount दिया तो नब्बे रुपए इस दुकानदार का क्या है, नब्बे रुपए इस दुकानदार का तो विक्रय मूल्य है, क्योंकि इसने में इतने में बेचा है। और अगर आप ग्राहक हैं, अगर आप ग्राहक हैं तो आपके लिए नब्बे रुपए क्या है, आपका खर्चा, यानी कि आपका क्रय मूल्य। तो यह बात हमेशा आपको दिमाग में रखनी है कि जब कोई लेन देन होता है या कोई व्यापार चलता है तो उसमें दो तरह की चीजें हमेशा होती हैं कि आप अगर दुकानदार हैं तो आप अगर किसी को discount देकर बेच रहे हैं तो वह जिस कीमत पर आप बेच रहे हैं तो वह विक्रय मूल्य होगा, और जिस कीमत पर अगला खरीद रहा है तो वह उसका क्रय मूल्य हो गया। गॉट it? Please yes या नो में जवाब दे दीजिए। कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा क्लियर है कि ग्राहक के लिए क्रय मूल्य है यही और दुकानदार के लिए यही विक्रय मूल्य है। और discount किस पर दिया जाता है? Discount जो है एमआरपी पर दिया जाता है हमेशा। अच्छी बात है। यानी कि अगर आप परसेंटेज discount की बात करोगे या फिर मैं बोलता हूं discount की बात करोगे तो discount होता क्या है कि कोई एमआरपी सेलिंग प्राइस से कितनी ज्यादा है, यही आपका discount होगा। और परसेंटेज discount क्या होता है, एमआरपी माइनस का सेलिंग प्राइस बटे एमआरपी के रेस्पेक्ट में निकलता है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर कोई चीज दो सौ सत्तर रुपए की एमआरपी है, ठीक है, और आप इस पर इक्यासी रुपए का discount दे रहे हो, तो मुझे बताइए परसेंटेज discount क्या होगा?
तो आप ये बोलोगे गुरुजी कि सर अगर आप इक्यासी रुपए का discount दे रहे हो, discount हमेशा एमआरपी पर आता है दो सौ सत्तर बटे सौ, यानी कि आपका जो discount हो जाएगा वो तीस परसेंट हो जाएगा, तीस प्रतिशत का discount हो जाएगा। मेरी बात समझ में आ गई? बोलिए हाँ या ना। बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है ये। अगला कॉन्सेप्ट मैंने आपको दे दिया कि भैया सेलिंग प्राइस आपका एक सौ बीस रुपया है और प्रॉफिट आपका, प्रॉफिट क्या, सेलिंग प्राइस आपका एक सौ बीस रुपया है और discount आपका चालीस रुपया है, तो परसेंटेज discount बताओ कितना होगा। देखते हैं कौन निकालता है, बताओ भाई। तो सर दिमाग लगाना पड़ेगा इसमें। मैंने कहा बिल्कुल लगाना पड़ेगा कि discount निकालना है तो discount चालीस है, लेकिन discount निकलता है एमआरपी पर, तो एमआरपी कितना होगा? एमआरपी होगा एक सौ बीस प्लस चालीस। आई बात समझ में? सेलिंग प्राइस में जुड़कर तो आपकी जो एमआरपी हो गई वो एक सौ साठ हो जाएगी और discount जो हो जाएगा वो पच्चीस प्रतिशत हो जाएगा। गलती जो कर रहे हैं वो गलती ना करें, लॉजिकल चीजें हैं सारी की सारी। ठीक है सर, ये बात भी समझ में आ गई। अगर मैं बात कहता हूं कि एक होता है मार्कअप परसेंटेज, मार्कअप परसेंटेज क्या होता है? मार्कअप परसेंटेज ये होता है कि क्रय मूल्य को कितना अधिक अंकित किया जाए। मेरी बात समझ में आ रही है? क्रय मूल्य को कितना प्रतिशत बढ़ाकर अंकित किया जाए उसको बोलते हैं अपन मार्कअप। तो ये बहुत प्यारा कंसेप्ट है कि क्रय मूल्य को कितना अधिक बढ़ाकर अंकित किया जाए और फिर उस पर आप क्या दे दो, discount. मेरी बात आपको समझ में आ रही है? अरे वाह सर, ये बात समझ में आने वाली है। जैसे कि मैंने कहा कि मैं कोई चीज सौ रुपए में खरीद कर लेकर आया, मैंने उसको बीस परसेंट अधिक अंकित कर दिया, तो कितने में? एक सौ बीस रुपए मैंने इसकी एमआरपी रख दी। अब मैं चाहता हूं कि प्रॉफिट कमाना है मेरे को, तो मुझे पता है कि प्रॉफिट कमाऊंगा तब जब मैं इस वस्तु को एक सौ बीस में बेचूंगा तो कोई खरीदेगा नहीं। मैंने दस परसेंट का discount दे दिया, तो कितने में बेचूंगा? तो मैंने जब दस परसेंट का discount दे दिया तो मैं इसको बेचूंगा एक सौ बीस के नब्बे परसेंट में।
कितना प्रॉफिट हो रहा है? सौ में खरीदा, एक सौ आठ में बेचा, ये विक्रय मूल्य ही तो है। तो आपका जो प्रॉफिट हो रहा है आठ बटे सौ गुणा सौ, आठ प्रतिशत का हो रहा है। मेरी बात समझ में आ गई? बोलिए हाँ या ना। ये लॉजिक क्लियर हो गया कि आप जितना अधिक अंकित करते हैं वो क्रय मूल्य के सापेक्ष में करते हैं। ये बात क्लियर है भाई? चलिए अगला कॉन्सेप्ट, अगर मैं बात करना चाहूं आपसे अगले कॉन्सेप्ट के बारे में, तो अगला कॉन्सेप्ट है एमपीसीपी कॉन्सेप्ट। एमपीसीपी कॉन्सेप्ट क्या होता है कि क्या संबंध होगा एमआरपी का कॉस्ट प्राइस से डायरेक्टली। तो क्या करना है सर संबंध में? एमआरपी है तो डिस्काउंट की बात चलेगी और सीपी है तो प्रॉफिट भी हो सकता है और लॉस भी हो सकता है। प्रॉफिट है तो प्लस, लॉस है तो माइनस। तो ये एमपीसीपी का फॉर्मूला है जिसे आप अपने दिमाग में रखें। ठीक है भाई साहब, चलिए अगला क्या है सर? अब आते हैं क्रमिक बट्टे पर, जिसके बारे में आज एक क्लास है आपकी। क्रमिक बट्टा, अगर मान लीजिए दो बीस परसेंट और दस परसेंट के क्रमिक बट्टे मैंने दे दिए, इस पर क्वेश्चन पेपर में बहुत आते हैं। तो मैं आपसे पूछता हूं एकल छूट क्या होगी? एकल छूट क्या होगी? यानी कि एक सक्सेसिव डिस्काउंट लगाने पर रिजल्टेंट डिस्काउंट क्या होगा? राजेश यादव मेरी क्लास देख लो, सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। कल ही कंपाउंड इंटरेस्ट क्वाड्रेटिक पढ़ाया मैंने, है ना, दस पंद्रह बार कमेंट करने से नहीं होगा। ठीक है डियर। हाँ, मैंने बताया कि सर अगर क्रमिक बट्टा दे दिया जाए तो देखिए 20 प्लस 10 माइनस 20 गुणा 10 बटे सौ होता है, लिख लो। यही आपकी क्या होती है, क्रमिक छूट होती है। यानी कि 30 में से अगर आप दो घटा दे रहे हो तो 28 प्रतिशत की आपकी क्या आ गई, एकल छूट आ गई। यानी कि 30 और 20 का सक्सेसिव जो छूट होगा वो 28 होगा। ये वाला फॉर्मूला तब लगता है जब अच्छी परसेंटेज हो। जैसे कि अगला एग्जांपल मैं देता हूं कि मुझे बताइए, पहला सौदा ये है 30 और 10 परसेंट के 10 सक्सेसिव डिस्काउंट का, दूसरा सौदा ये है 20 और 20 के सक्सेसिव डिस्काउंट का। तो मुझे आपसे पूछना है कि अगर मान लीजिए आप ग्राहक हो तो ग्राहक के लिए कौन सा सौदा बेस्ट है, पहला सौदा या दूसरा सौदा? ग्राहक के लिए कौन सा सौदा बेस्ट है बताइए। अब मेरे पास दो डिस्काउंट दे दिए और ये क्रमिक छूट है, तो अब इस क्रमिक छूट के बाद आपको जब टोटल देखोगे तो 40 परसेंट ही लगेगा, लेकिन फर्क है, दोनों में फर्क है। अगर आप इस इसकी क्रमिक छूट निकाल रहे हो तो ये आ रहा है सर 30 प्लस 10, 30 गुणा 10 बटे सौ, यानी कि सर 40 में से 3 गया तो सैंतीस परसेंट, और ये वाली छूट कितनी आ रही है, 40 में से 4 गया तो 36 परसेंट।
तो ग्राहक के लिए कौन सा अच्छा? पहला सौदा ज्यादा अच्छा, क्योंकि डिस्काउंट ज्यादा है, तो ग्राहक के लिए पहला सौदा ज्यादा बढ़िया, फर्स्ट वाला ज्यादा अच्छा है। जहाँ डिस्काउंट ज्यादा होगा वो ज्यादा फायदेमंद है, वहाँ 36% ही डिस्काउंट है, वहाँ 37% डिस्काउंट है। ठीक है my dear, clear है? कितना फायदा है? 1% का फायदा है एमआरपी पर। ये कॉमन सेंस वाले क्वेश्चंस होते हैं। सर अच्छा, तो डायरेक्ट फॉर्मूला वाला केस लगाएँगे क्या हमेशा? हमेशा नहीं होता। जैसे कि मैंने अगला दे दिया आपको कि 20%, 10% और 15%, मैंने तीन छूट दे दी आपको, तो क्या करोगे सर बताओ? एकल छूट क्या होगी? अगर ये तीन क्रमिक बट्टे हैं, एकल छूट क्या है? तो देखो 20 प्लस का 10 माइनस 20 गुणा 10 बटे 100। तो अब देख रहे हो तो 30 में से 2 आ गया 28%। अच्छा अब ये आ गया ना, इन दोनों का रिजल्टेंट है ये, अब इन दोनों में लगा दो तो 28 प्लस का 15 माइनस का 28 गुणा 15 बटे 100, तो सर 33 43 माइनस 30 14 420 यानी कि 4.2, तो ये कितना आ रहा है? 38.8। तो ये फायदेमंद हो जाता है। कब हो जाता है फायदेमंद बताओ सर? ये तभी ज्यादा फायदेमंद मेरे को नजर आ रहा है जब अपने पास अच्छी परसेंटेज हो या उनके अच्छे परसेंटेज के हम फॉर्मूले में सेट कर सकें। तो फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए कि अगर कोई दो छूट होंगी तो फॉर्मूला इस तरह से चलता है, और ये जो डिस्काउंट होता है ये नेगेटिव टर्म है, तो ये आपका एकल डिस्काउंट हो गया फॉर्मूले की टर्म में जब अच्छी परसेंटेज होंगी। ये मेरी बात समझ में आ गई भाई? अभी तो शुरुआत हुई है पिक्चर की। और या फिर इन्हीं क्वेश्चन में जैसे कि आपने अभी बोला कि 20% और 15% की मैंने छूट दे दी, तो अगर फॉर्मूला लगाओगे तो कितना आ रहा है बताओ? फॉर्मूला लगाओगे तो 20 प्लस 15 माइनस का 20 गुणा 15 बटे 100, यही होता है फॉर्मूले में। ये डायरेक्ट परसेंटेज पुट करने वाला फॉर्मूला है। 32 आ गया। अब यहीं से ही आती है अब अनुपात की बारी, और उसी को ही हम कहते हैं रेशो सक्सेसिव। अब प्लीज देखिए सर, इसमें क्या होगा, 20% एक बटे पांच होता है, यानी कि 5 में 1 का डिस्काउंट, एक बटे पांच होता है ना ये, तो 5 में 1 का डिस्काउंट यानी कि 4। 15% होता है तीन बटे बीस, अब 20 में 3 का डिस्काउंट यानी कि 17। कोई दिक्कत नहीं। तो देखो 20 पंजे 100, आपस में गुणा कर सकते हो आप और आमने सामने काट भी सकते हो। 17 चौके 68, कितने का आ रहा है? 32% का।
ये आपकी एमआरपी कहलाती है, ये आपका सेलिंग प्राइस कहलाता है सक्सेसिव केस में, और ये आ गया आपका सक्सेसिव डिस्काउंट। अच्छा लग रहा है? एक बार जोरदार तरीके से लाइक शेयर हो जाए, मजेदार।